तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे अरुदीप के बारे में। एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पे जो देखने को मिली है मुझे, एक नया उन लोगों का कॉन्सर्ट होने वाला है which is quite good, interesting new show, next show Aakash Patna में I think होने वाला है, अगर मैं सही हूँ तो। मैं आपको एक पहले एड्रेस बता देता हूँ, उनका इवेंट है वो PAWANDEEP RAJAN and Arunita live performance होने वाला है बापू सभागार। ओके, वेन्यू बता देता हूँ, बापू सभागार, ओके, नॉर्थ गांधी मैदान, Patna. 8 August को होने वाला है 2024 at 4 PM। Annual felicitation ceremony to recognize top performance, top performers in NEET JEE entrance examination 2024. We invite you to Vyom 2024. Okay, ये एक बहुत ही बड़ी कंसेप्ट है या एनीवे और वो बाकी उनकी तारीफ की है वहाँ पे, क्योंकि अब वो आने वाले हैं। देखो भाई, एक बात ज़रूर कहूँगा, देख लो कितने बेहतरीन इनको कॉन्सर्ट्स वगैरह मिल रहे हैं, अच्छा लग रहा है देख के। और, आ, ये एक बात तो प्रूव हो ही गई आखिर के सोनी टीवी के ड्रामे सब, मैं जो बार बार बोलते आ रहा था कि इनके सब टीआरपी का चक्कर है। ये जो कुछ लोग आते थे बोलते थे कि अरुदीप का ब्रेकअप हो गया, ये हो गया, वो हो गया। मैं हज़ार बार इनको प्रूव कर चुका हूँ कि वो गलत थे, और इस बार ऑलरेडी बार बार हो रहा है कि वो गलत थे, यही प्रूव हो रहा है। बात यह है कि ये लोगों का ब्रेकअप का तो कभी सवाल था ही नहीं। ये जो ड्रामेबाजियाँ चल रही थी वो एस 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 थ्री के टी आर पी को लेके चल रही थी, और एस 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 वालों ने भी बाद में इज्जत से चुप हो गया वो। और सच बोल रहा हूँ, सोनी टीवी की तरफ से उनको एक्सपेक्टेशन नहीं थी हाँ, कि इन्होंने इतनी फूट डालने की कोशिश की थी कि ये लोग तो चाहते थे कि जो वोटिंग वाला जो विनर है ना वो कोई बाहर का ही बन जाए। ऐसा ये इनका, इनका क्योंकि इन्होंने, इन लोगों ने किया क्या था, अरुदीप की वोटिंग इधर उधर होने के लिए उनके जो सिंगर्स है पवनदीप वाले आरू वालों को हेट करे या आरू वाले पवन को हेट करे वाला जो एक सिनारियो इन लोगों ने क्रिएट किया था कि वोटिंग पे ही असर अगर हो जाएगा, बट वो हो नहीं पाया। तो यही है भाई फैक्ट। और बाद में उनके पास ऑप्शन ही क्या था, कि जो जज ने, अब जज ने भी क्यों बाद में थोड़ा बहुत कुछ लोग बोलेंगे जज ने समझौता किया, कुछ हेटर्स बोल रहे थे ना कि देखो ये फैक्ट है कि अरुदीप के बिना वो शो ज़ीरो है और इनको एस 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 फोर में वैसे भी लेना है उन लोगों को। ये मैंने आपको बोला है कि ये इनकी बातचीत हुई है और उनको मनाने के लिए भी ये लोग अब बहुत मस्का मारने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैं बोलूँगा सच में कि अरुदीप ने ये कॉन्सर्ट चालू रखने चाहिए, जो कि बहुत अच्छी बात है, मिल रहे हैं उनको कॉन्सर्ट्स कंटिन्यू। भाई हॉलीवुड में ऐसा होता है, कंटिन्यू कॉन्सर्ट्स में बहुत कमाते हैं लोग और फेमस ज़्यादा होते हैं। इवन बॉलीवुड सामने से, अब मैं भी बोल सकता हूँ कि बॉलीवुड सामने से इनको पूछेगा, इनको ज़रूरत नहीं अब जाने की। इतने दिन मैं बोलता था कि इन्होंने ऑडिशंस देने चाहिए, कोई ज़रूरत नहीं है अब, ये कॉन्सर्ट्स में ही ये लोग ब्रांड बनेंगे। और कुछ फिल्में वगैरह होते हैं ना कि ऐसे ब्रांड लोगों को स्पेशल बुलाया जाता है। जब तक कॉन्सर्ट्स अच्छी तरीके से मिल रहे हैं बॉलीवुड का ज़रूरत भी नहीं इनको, ये मैं बोल सकता हूँ। मज़ा आने वाला है भाई। तो are you excited for them? Video को शेयर कीजिए, बहुत से लोगों को पता नहीं इसके बारे में, प्लीज़ शेयर करना, एटलीस्ट उनके लिए कर देना कि भाई वो शो को लोग जा पाए।